इनकी शोरूम की हमें आग लगी है और आग लगी के कारण इलेक्रिक शॉर्ट सर्क्यूट जो इनको अभी प्रमेफिसी जो मौके बताए जा रहा है अभी इसके आग लगबगा वी कंट्रोल में है इनका जो भी नुकसान है इसका वीडियोग्राफी की जा रही है इसके बाद इसके फॉरंसे के जो हमारी जो फायर हुआ की टीम है उसके तरह फिर गयंदा से जान्च करेंगे किस कारण साग लेगे क्या कराने उसके बाद इनक आग कंट्रोल में है तो आश्चा करते कि इसको जल्दी हम और सारंगपूर से मीरट से गाड़ी बलाए गई थी जान सब्सक्राइब के साथ जल्दी काबू ना पाए जाता तो कितना बड़ा नुपसान हो सकता नहीं देखिए हर एक चीज़ के लिए रियक्शन टाइम होत तो गाड़ी लेके आगे रियक्शन टाइम बहुत शॉट था और क्योंकि इंफ्लमेबल मेट्रियल ती जैसे की ऑईल्स ती इसमें आग लगी ट्रम्स के आग लगी तो लुब्रिकेंट होने के नाते आग और गर्मी है तो इस पे काबू पाई गई गई जो भी आप लगी सर्वे और विडियोग्राफिक की जाएगी उसके बाद सही आकलन बता जाएगा नहीं आज की टाइम पर सुचना में लिए कोई किसी का भी क्याश्यूलेटी नहीं है सब लोग टाइम पर बाहर आ गये और उनका जो आईसा कोई जन्हाने की कोई अभी इसके डीटेल में ज मेरा नाम संचित गोईल है सन और मिस्ट जिबान गोईल यह रादा गोविद हमारी आज सुबह मेरे पास खबर आई लगबक साड़े दस बजे कि हमारे आपर शॉट सर्कित के कारण कुछ आख लग गई है उस नहीं में घर पे था तो उसके बाद तकाल यहां पर आये हमार कर लाशायता के लिए परशाटन का पूरा सुपोर्ट मिल रहा है अब कि शुरूंग में काफी रुक्सान है वोक्शॉप में सपेड़ बार अक्सेस्री में काफी लुक्सान है बट बगवाण की किरपाज है हमारा स्टाफ और हम सभी शुरक्षित है हम लोगी गाड़िया कि सर्विस के लिए आती है या अब तोनलाइव के अब लेए और निगान ली थी तो किसी ही कस्तिमर की किसी ठी कोई लॉस नहीं। अभी अंदाज़ना मुशक्य थी जांदमाल 학 कोई कोई हाली नीए वगवान के एक्सेल है नगा रही तो लगा जा रही है जा रही दिए कर देखते हैं किया निकल चाहिए आता है एक्सपर्ट दौरा चेक कराइँ छेख करेंगा यहां पे टीम साहब मौजूद है और फायर स्टेशन के अपने अधिकारी मौजूद है प्रशाइद का पूरा सपल्ट है